हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं Bread Rasmalai बनाने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम दूध। दूध को पैन में डाल के गरम कर लेंगे। यहाँ पर आप कोशिश करें जिस भी बर्तन में बनाए उसका जो तला होता है नीचे का भाग वो थोड़ा भारी होना चाहिए, मोटा होना चाहिए। इससे दूध नीचे में लगेगा नहीं और जलेगा नहीं। बस यहाँ पर दूध में उबाल आ गया है। मैं इसमें दो इलायची डाल रही हूँ, इससे दूध में एक अच्छी खुशबू आएगी। बस इसको इस तरह से चारों साइड से चलाते रहें। दूध को हमें गाढ़ा करना है। इस तरह से चलाते रहें दूध से, जिस जिससे कि दूध नीचे में लगे नहीं। और यहाँ पर मैं पिसा हुआ चीनी डाल रही हूँ। आप नॉर्मल चीनी डालें, मेरे पास चीनी का पाउडर था तो वो डाल दिया। मीठा आप अपने अनुसार डालें। अभी मैं यहाँ पर थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। इससे जो हमारा दूध है वो जल्दी से ठीक होगा। फूड कलर ना डालें। यहाँ पर मैं कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी डालूँगी। ये मीठा डिश है, ये खास करके बच्चों को ज़्यादा पसंद आता है। तो मैं यहाँ पर कोशिश कर रही हूँ कि ऐसे बनाऊँ कि हेल्दी भी हो, बच्चे को पसंद भी है और देखने में भी अच्छा लगे। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने कलर की जगह हल्दी डाला है। बस यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध को कैसे मैं चला रही हूँ। इतना ही इसको पकाना है। इसको ठंडा होने के लिए रख दें। ये थोड़े मलाई है, ये घर के फ्रेश मलाई है। इसमें मैं यहाँ पर चीनी पाउडर डाल रही हूँ। ये पिसा हुआ चीनी है। इसको अच्छे से फेंट लेंगे। आप चम्मच से फेंटें या फोक से फेंटें। मैं यहाँ पर इसको ब्लेंडर से कर लूँगी। बस इसको ठीक से मिलाना है, जिससे जो मलाई है वो अच्छे से मिल जाए। इतना ही इसको मिला। यहाँ पर हमने चीनी और मलाई को ठीक से मिला लिया है। अब इसको साइड में रख देंगे। हैं ब्रेड का Rasmalai. तो ब्रेड को इस तरह से बीच से काट लेंगे और इसका जो साइड वाला किनारा है उसको अलग कर देंगे, क्योंकि Rasmalai है तो वो सॉफ्ट होना चाहिए। तो ये साइड वाला थोड़ा हार्ड होता है, तो इसको निकाल दें।
ये डिश बस ऐसे ही बच्चों के लिए बना रही हूँ। थोड़ा सा मीठा खाने का मन हो, घर का सामान से, घर के चीज़ों से इस तरह से बनाए। और यहाँ पर मैंने सारे ब्रेड को काट लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक ब्रेड का ऐसे पीस रखेंगे और हमने जो मलाई और चीनी फेंट कर रखा है उसको इसके ऊपर डालेंगे। ठीक से डाल दें और इसके ऊपर दूसरा एक पीस रखें इस ऐसे। यहाँ पर मैं तीन बना के दिखा रही हूँ आपको। ऐसे ब्रेड रखें, उसके ऊपर मलाई को रखें, इससे सॉफ्ट हो जाएगी। अंदर वाला जो ब्रेड का अंदर वाला भाग है वो सॉफ्ट हो जाएगा। और अब हम क्या करेंगे, जो दूध हमने बना के रखा था उसको इस तरह से ऊपर से डालेंगे। अंदर में भी मलाई है, अंदर से भी ब्रेड हमारी सॉफ्ट है और ऊपर से ये दूध डाल देंगे, इससे ये बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो जाता है। और यहाँ पर इसको मैं आपको सजेस्ट करूँगी, इसको आप आधा घंटा फ्रिज में रख कर खाएँ, ये आपको बहुत पसंद आएगा। बस यहाँ पर इस तरह से ऊपर से डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। और यहाँ पर देखिए हमारा Bread Rasmalai बस बन के तैयार है, झटपट बनने वाली रेसिपी है। काट के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, बिल्कुल ही मुंह में जाते हैं घुल जाने वाली रेसिपी है। आप को अगर मिठाई खाने का मन करे, घर में ब्रेड है, दूध है, तो आप इस तरह से झटपट बना के। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।